हेलो बच्चों, आज का हमारा टॉपिक है पलायन वेग। पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था कक्षीय वेग, आज हम पढ़ेंगे पलायन वेग के बारे में। क्या होता है पलायन वेग? तो देखिए, मान लो कि ये पृथ्वी की सतह है। किसकी सतह है? पृथ्वी की सतह। यदि किसी पिंड को पृथ्वी की सतह से उस वेग से फेंका जाए कि वो पृथ्वी की सतह से क्या कर जाए, हमेशा के लिए पलायन कर जाए और वापस पृथ्वी पर न लौट करके आए, उस वेग को हम क्या कहते हैं? पलायन वेग। अब पलायन वेग क्या होता है, उसका सूत्र क्या, फॉर्मूला क्या है आपका, और उसकी वैल्यू कितनी होती है पृथ्वी की सतह के लिए, आपका पृथ्वी के लिए, उसको हम फाइंड आउट करेंगे। तो देखिए, हमने पढ़ा था रिलेशन बिटवीन, तो जी बराबर होता है G M upon R square. तो यहाँ से जी एम कितना आ जाएगा आपका, जी आर स्क्वायर आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका। पलायन वेग का सूत्र होता है V E equals to under root two G M upon R आपका। ये जी एम की वैल्यू यहाँ से यहाँ यूज कर लें तो वी ई आ जाएगा आपका अंडर रूट टू, ये वैल्यू रख दूँ मैं तो G R square upon R, तो ये आर इस आर से कैंसिल, तो वी ई कितना मिल गया हमें, वी ई इक्वल्स टू मिल गया under root two G R आपका, सॉरी स्मॉल जी है यहाँ पर, कौन सा है, स्मॉल जी, तो स्मॉल जी आर आपका। ये आपका पलायन वेग का सूत्र है, जहाँ पर जी है गुरुत्वीय त्वरण, कैपिटल आर है पृथ्वी की त्रिज्या। इनका मान हमें पता है, जब इसका मान हम रखते हैं तो वी ई का मान आता है 11.2 किलोमीटर पर सेकंड आपका। पृथ्वी के लिए आपका पलायन वेग है वो कितना है, वी ई बराबर 11.2 किलोमीटर पर सेकंड के बराबर। ये आपका हमने सिद्ध किया, वैल्यू निकाल ली। अब इसके बारे में हम यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं। तो देखिए, इस सूत्र के अंदर जो हम पिंड ले रहे हैं उस पिंड का द्रव्यमान नहीं आ रहा है, यानी कि पिंड का द्रव्यमान नहीं आ रहा, या हम कहें कि जो पृथ्वी है उसका द्रव्यमान भी यहाँ नहीं होगा, लेकिन हम यहाँ पर बात करें पिंड के द्रव्यमान की। तो जो वी ई है, जो पलायन वेग है, वो किस पर निर्भर नहीं करता, पिंड के द्रव्यमान पर, पिंड के द्रव्यमान पर, द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता है, यानी कि पिंड के द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता है आपका। ठीक है, तो ये मेन पॉइंट है इसका कि यदि पूछ लिया जाए कि बताइए पलायन वेग है वो पिंड के द्रव्यमान पर किस प्रकार निर्भर करता है, तो आंसर क्या होगा आपका कि जो आपका पलायन वेग है वो पिंड के द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करेगा आपका। और देखिए अब इसके बारे में हम यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं, क्या क्या हम करें। तो देखिए, हमें पता है, मान लो ये पृथ्वी है और यहाँ हमने मान लिया चंद्रमा।
हमें पता पृथ्वी के ऊपर क्या है, वायुमंडल है। क्या है, वायुमंडल है, और चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं है, वायुमंडल नहीं है। उसका कारण क्या है, यानी कि पृथ्वी के ऊपर वायुमंडल है और चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं है, उसका कारण क्या है। देखिए यहाँ पर जो आपकी वेलोसिटी होगी, स्कैप जो पलायन वेग आपका पृथ्वी के लिए वो कितना होता है, 11.2 किलोमीटर पर सेकंड आपका। और जो चंद्रमा है इसके लिए आपका जो पलायन वेग है उसका मान होता है 2.5 किलोमीटर पर सेकंड, ये वैल्यू होती है आपकी, ठीक है। अब देखिए जो आपकी गैसें होती हैं, गैसों का वर्ग माध्यम मूल मान R M S value, root mean square यानी कि वर्ग माध्यम मूल मान सभी गैसों का लगभग कितना होता है, 3.5 किलोमीटर पर सेकंड के बराबर आपका। जो गैसें होती हैं उन गैसों का वर्ग माध्यम मूल मान कितना होता है, 3.5 किलोमीटर पर सेकंड। पृथ्वी के लिए आपका पलायन वेग का मान 11.2 किलोमीटर पर सेकंड और चंद्रमा के लिए आपका पलायन वेग कितना है, 2.5 किलोमीटर पर सेकंड आपका। तो देखिए यहाँ पर ये जो मान है, जो वी आर एम एस है, वी आर एम एस है, वो यहाँ पर हम अर्थ के लिखें वी ई यानी कि वी अर्थ से क्या है, कम है। तो यानी कि यदि ये वेग इनके बराबर हो जाएगा तब तो ये गैसें चली जाएंगी, यानी कि पलायन कर जाएंगी। लेकिन इनका वेग जो पृथ्वी का जो सतह है उस सतह को पार करने के लिए कम से कम कितना वेग होना चाहिए, 11.2 किलोमीटर पर सेकंड। लेकिन इनका वेग कितना है, 3.5 किलोमीटर पर सेकंड, जो इससे कम है, इसलिए पृथ्वी से ये गैसें पलायन नहीं कर पाती। इस यही कारण है कि पृथ्वी के ऊपर क्या उपस्थित है, वायुमंडल। अब हम बात करें चंद्रमा की, तो चंद्रमा के देखिए हम यहाँ पर लिखें वी मून, जो वी मून है उसकी वैल्यू यानी कि जो चंद्रमा के लिए आपका पलायन वेग है उसका मान किससे कम है, वी आर एम एस से कम है, यानी कि ये मान ज़्यादा है और ये मान क्या है, कम है। तो ये गैसें यानी कि इससे ज़्यादा होने के कारण यहाँ इसकी सतह से क्या कर जाती हैं, पलायन कर जाती हैं। तो यही कारण है कि चंद्रमा की सतह के ऊपर क्या नहीं है, वायुमंडल नहीं है, जबकि पृथ्वी की सतह के ऊपर वायुमंडल है आपका। और आगे देखिए इसमें क्या क्या पॉइंट आपके हो सकते हैं। अब हमें ये पता होना चाहिए, देखिए ये मान लो अर्थ है, ये क्या है, अर्थ है, ये पोल्स हो गई ये, और ये आपके इक्वेटर, ये लाइन आपकी क्या हो गई, इक्वेटोरियल लाइन आपकी, भूमध्य रेखा, भूमध्य रेखा। ये हमने मान लिया नॉर्थ है और ये साउथ, तो ये क्या हो जाएगा, पूरब, और ये क्या हो जाएगा, पश्चिम आपका।
अब ये क्वेश्चन है कि ये बताइए पृथ्वी है वो अपनी अक्ष पर घूमती है तो वो कौन सी दिशा में घूमती है, यानी कि आपकी नॉर्थ से साउथ की ओर घूमती है या साउथ से नॉर्थ की ओर या पश्चिम से पूरब या पूरब से पश्चिम की ओर घूमती है, किस डायरेक्शन में वो घूर्णन करती है आपकी। तो हमें पता है कि जो सूर्य है वो किधर आता है आपका, पूरब से पश्चिम की ओर आपका। तो वो पूरब से पश्चिम क्यों दिखाई देगा, क्योंकि जो पृथ्वी है उसकी दिशा किधर है, पश्चिम से पूरब की ओर। यानी कि पृथ्वी जो है वो घूर्णन गति करती है, वो कौन सी दिशा में, पश्चिम से पूरब की दिशा में गति करती है। तो अब यहाँ पर जो क्वेश्चन बनने वाला है वो क्वेश्चन ये है कि मान लो कि कोई रॉकेट है उसको प्रक्षेपित करना है, क्या करना है, प्रक्षेपित करना है। तो पहला पॉइंट तो ये है कि प्रक्षेपित करने के लिए कहाँ पर किया जाए, नॉर्थ साउथ पूरब पश्चिम कौन सी, उत्तर दक्षिण जो भी दिशा आपकी उसमें कौन सी दिशा में हमें करना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए जो <clears throat> ये भी पूछ सकते हैं कि किस कोण के ऊपर आपको जो रॉकेट है, जो वायुयान वगैरह होते हैं आपके रॉकेट जो लॉन्च किए जाते हैं, तो उनको किस एंगल के ऊपर प्रक्षेपित करना चाहिए या कौन सी दिशा में प्रक्षेपित करना चाहिए या कहाँ से प्रक्षेपित करना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर ये जो सूत्र है, किसी कोण की बात आती है, किसकी बात आती है कि किस कोण के ऊपर हम उसको प्रक्षेपित करें। तो जो पलायन वेग है, कौन सा वेग है, पलायन वेग। पलायन वेग किसके ऊपर निर्भर नहीं करता है, कोण पर निर्भर नहीं करता, कोण पर निर्भर नहीं करता आपका, निर्भर नहीं करता। तो कोण के ऊपर क्या नहीं करेगा, निर्भर नहीं करेगा। तो किसी भी एंगल पे हम उसको रख सकते हैं। तो ये जरूरी नहीं है कि ये हमें 40 डिग्री का एंगल रखना, 45 डिग्री का रखना, 90 डिग्री का, उसके ऊपर आपका निर्भर ही नहीं करता। कौन निर्भर नहीं करता आपका, पलायन वेग आपका। अब देखिए दूसरा कि हमें ये पता लग गया पृथ्वी है वो पश्चिम से पूरब की ओर घूर्णन गति करती है आपकी, ठीक है। तो अब हमें ये पता होना चाहिए कि आपका यहाँ से उत्तरी ध्रुव या दक्षिणी ध्रुव या पूरब पश्चिम कहाँ से हम रॉकेट को लॉन्च करें आपका। तो देखिए यहाँ पर हमें पता है कि गुरुत्वीय त्वरण का मान ध्रुवों के ऊपर क्या होता है, अधिकतम होता है। जी का मान क्या होता है, जी क्या होता है, मैक्सिमम, कहाँ पर, ध्रुवों पर। और जी मिनिमम कहाँ होता है, इक्वेटर पर, भूमध्य पर क्या होता है आपका, मिनिमम। यहाँ पर जी क्या होता है, मिनिमम आपका। तो यहाँ जी मिनिमम है इन पॉइंट पे और यहाँ जी क्या है, मैक्सिमम। ये पीछे वीडियो में हमने पढ़ा था आपका। तो जहाँ पर जी का मान कम होगा वहाँ से रॉकेट को हम क्या करेंगे, लॉन्च करते हैं। तो उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव से तो किया नहीं जा सकता। तो जी की मिनिमम वैल्यू कहाँ पर है, जी की मिनिमम वैल्यू इक्वेटर पे आपकी। तो कहाँ से लॉन्च किया जाता है, इक्वेटर पर, यहाँ इस प्रकार से आपका यहाँ पर ये जो एरिया है इस एरिया में लॉन्च किया जाता है आपका, यानी कि इक्वेटर के द्वारा इक्वेटर पे लॉन्च किया जाएगा। अब ये आता है कि कौन सी डायरेक्शन में, दिशा में, दिशा पूछ ले कि इस दिशा से इस दिशा में, या इस दिशा से इधर, या पश्चिम से पूरब, या पूरब से पश्चिम, या सीधा, किस प्रकार से उसको लॉन्च किया जाता है। ठीक है, तो ये ध्यान रखना कि जो पृथ्वी है उसकी घूर्णन गति पश्चिम से पूरब होती है, तो उसका फायदा उठाने के लिए, किसका, पृथ्वी की घूर्णन गति का फायदा उठाने के लिए रॉकेट को लॉन्च किया जाता है पश्चिम से पूरब की दिशा में। कौन सी दिशा में, पश्चिम से पूरब की दिशा में लॉन्च किया जाता है। क्यों किया जाता है, क्यों, क्योंकि आपका जो पृथ्वी है वो पश्चिम से पूरब की ओर घूर्णन गति कर रही है और उसी का फायदा उठाने के लिए क्या किया जाता है, उसको पश्चिम से पूरब की ओर लॉन्च किया जाता है। तो ये पूछ, तो यहाँ से यानी कि रॉकेट को ऐसा सीधा लॉन्च नहीं करते आपका। ठीक है, तो काफ़ी मूवी में आपने देखा होगा कि जब आपका रॉकेट को लॉन्च किया जाता है तो कुछ दूरी जाने के बाद वो ऐसे हो जाती है, यानी कि ऐसे हो जाती है आपकी। तो वो यही है पश्चिम से पूरब की डायरेक्शन में आपका। ठीक है, तो ये पूछ लें कि कौन सी डायरेक्शन में रॉकेट को लॉन्च करना चाहिए आपका, तो कहाँ पर होगा, पश्चिम से पूरब की दिशा में। रॉकेट किस एंगल पे होनी चाहिए लॉन्च करने के लिए, तो एंगल कोई भी हो उसके ऊपर वो निर्भर नहीं करती है। दूसरा पलायन वेग है वो जो पिंड है उसके द्रव्यमान के ऊपर भी क्या नहीं करती है, निर्भर नहीं करता है। और देखिए हमने अभी बात की कि चंद्रमा के ऊपर वायुमंडल नहीं है लेकिन पृथ्वी के ऊपर वायुमंडल है। अब हम बात करें दोबारा उसी के ऊपर आए हम कि ये आपकी पृथ्वी है और ये आपका चंद्रमा। हमें ये भी पता है कि गुरुत्वीय त्वरण जी चंद्रमा पर जो गुरुत्वीय त्वरण है वो पृथ्वी के गुरुत्वीय त्वरण का कितना गुना है, एक बटे छः गुना आपका। ये भी हमें पीछे वीडियो में भी हमने पढ़ा था आपका। अब देखिए क्वेश्चन ये है कि पृथ्वी के लिए स्पीड कितनी है, 11.2 किलोमीटर पर सेकंड। किसकी है, पलायन वेग। ये हमने अर्थ के लिए लिख दिया। मून के लिए लिख दूं मैं, मून के लिए कितनी है, 2.5 किलोमीटर पर सेकंड आपकी ये वैल्यू आपकी। जो आपकी गैसें होती हैं उनकी आरएमएस वैल्यू कितनी होती है, अभी बताया 3.5 किलोमीटर पर सेकंड आपका। अब क्वेश्चन ये पूछ ले कि जो नॉर्मली हमें पता है पृथ्वी का जो ताप है वो नॉर्मली कितना है, तेरह से पंद्रह डिग्री सेल्सियस नॉर्मली ताप है आपका। कितना है, तेरह से पंद्रह अप्रोक्सीमेट आपका, तेरह या पंद्रह, थोड़ा सा ज़्यादा कम हो सकता है। अब ये पूछ लिया जाए कि यहाँ पर तो कोई वायुमंडल नहीं है, लेकिन हमें यदि पृथ्वी के ऊपर जो वायुमंडल है उसको ख़त्म करना है तो पृथ्वी का ताप कितना करना चाहिए। तो उसके लिए क्या होगा, उसके लिए ये है कि यदि इसकी वैल्यू, क्योंकि ये गैसें हैं, गैसों का वेग है, यदि इस वेग का मान इसके पलायन वेग के बराबर हो जाए तो जो आपका ये गैसें हैं वो क्या कर जाएंगी, एस्केप कर जाएंगी, यानी कि पलायन कर जाएंगी पृथ्वी की सतह से। अब यहाँ पर जो वी आर एम एस होता है, क्या होता है आपका वी आर एम एस, वो ताप के ऊपर इस प्रकार से निर्भर करता है, यानी कि ताप के एंड रूट के समानुपाती होता है। तो जैसे जैसे ताप के मान में हम वृद्धि करते जाएंगे तो जो गैसों का वर्ग माध्य मूल मान है, रूट मीन स्क्वायर वैल्यू है, वो भी क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। यानी कि यहाँ से मतलब ये हुआ कि टी को यदि बढ़ा देंगे तो वी आर एम एस भी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा आपका, इंक्रीज हो जाएगा आपका। तो अब देखिए यहाँ पर यदि जो नॉर्मल ताप आपका पृथ्वी का ये है, यदि पृथ्वी का ताप लगभग दस हजार केल्विन, कितना दस हजार केल्विन कर दिया जाए तो उस स्थिति में जो गैसों का वर्ग माध्य मूल मान है वो पृथ्वी के पलायन वेग के क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। और जब ये बराबर हो जाएगा तो इस स्थिति में जो आपकी गैसें हैं वो पृथ्वी की सतह से क्या कर जाएंगी, पलायन कर जाएंगी। अब इसमें ये क्वेश्चन भी है कि ये बताइए कि सबसे पहले कौन सी गैस पृथ्वी की सतह से पलायन करेगी, क्योंकि काफ़ी गैसें हैं, यानी कि कौन सी गैस सबसे पहले पलायन करेगी। तो जो गैस सबसे हल्की होगी वो गैस सबसे पहले क्या करेगी, पलायन कर जाएगी आपकी। तो यहाँ पर सबसे हल्की यानी कि यदि ताप इतना कर दिया जाए जिससे वर्ग माध्यम मूल मान जो आपका पृथ्वी के ऊपर पलायन वेग है उसके बराबर हो जाए, तो उस स्थिति में सबसे पहले पलायन करने वाली जो गैस है वो कौन सी है, हाइड्रोजन, क्योंकि सबसे हल्की जो गैस होती है वो कौन सी है, हाइड्रोजन। तो सबसे पहले कौन सी पलायन कर जाएगी पृथ्वी की सतह से, हाइड्रोजन गैस पलायन कर जाएगी आपकी। तो ये आपका था आपका कि यदि पृथ्वी की सतह से हमें वायुमंडल को ख़त्म करना है तो पृथ्वी का ताप कितना होना चाहिए, ये क्वेश्चन हो सकता है। तो ये ताप रहा। अब दूसरा पूछ ले कि यदि पृथ्वी का ताप दस हज़ार केल्विन कर दिया जाए तो बताइए गैसों का वर्ग माध्यम मूल मान का मान कितना होगा। तो पृथ्वी का जब ताप दस हज़ार केल्विन कर दिया जाएगा तो जो गैसों का वर्ग माध्यम मूल मान है, रूट मीन स्क्वायर वैल्यू, वो पृथ्वी के पलायन वेग के बराबर हो जाएगी। ये भी पूछ सकते हैं कि ये बताइए कि यदि गैसों का वर्ग माध्यम मूल मान पृथ्वी के पलायन वेग के बराबर हो जाए तो सबसे पहले कौन सी गैस पृथ्वी की सतह से पलायन करेगी? तो कौन सी गैस करेगी जो सबसे हल्की होगी, और सबसे हल्की कौन सी? हाइड्रोजन गैस। तो हाइड्रोजन गैस क्या हो जाएगी, वहाँ सबसे पहले पलायन कर जाएगी आपकी। अब ये पता लग गया हमें कि चंद्रमा के ऊपर वायुमंडल नहीं है, उसका कारण क्या है, पृथ्वी के ऊपर वायुमंडल है, उसका कारण क्या है। एक लास्ट और हम बात कर लेते हैं यहाँ पर, छोटा सा है कि आपको पूछ लें, पिछले वीडियो में हमने पढ़ा कि आपका कक्षीय वेग क्या होता है, कौन सा वेग? कक्षीय वेग। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कक्षीय वेग। कौन सा वेग? कक्षीय वेग, जिसको वी जीरो हमने लिखा था, ऑर्बिटल वेलोसिटी, उसकी वैल्यू थी आपकी अंडर रूट जी आर आपका, ये था आपका। अब ये पूछ सकता है कि बताइए कक्षीय वेग और पलायन वेग में क्या संबंध होता है, किसमें? कक्षीय वेग और पलायन वेग में क्या संबंध होता है। तो ये रहा आपका पलायन वेग और ये रहा कक्षीय वेग। तो इसमें पलायन वेग में मैं भाग दे दूं कक्षीय वेग का, पलायन वेग का मान है अंडर रूट टू जी आर और इसका मान है अंडर रूट जी आर आपका। तो यहाँ से V E upon V zero, V E क्या है? पृथ्वी की सतह पर पलायन वेग, और वी जीरो क्या है? कक्षीय वेग। तो यहाँ से इसको लिखा जा सकता है अंडर रूट टू को बाहर निकाल दूं तो क्या बच जाएगा आपका अंडर रूट जी आर, और भाग में भी क्या जाएगा अंडर रूट जी आर. तो ये दोनों कैंसिल हो गए, तो कितना बच गया यहाँ से V E upon V zero बराबर बच गया अंडर रूट टू। ये वी जीरो इधर गुणा कर देंगे तो वी ई बराबर कितना हो जाएगा under root two into V zero आपका। तो यहाँ से ये संबंध आपको पूछा जा सकता है कि बताइए पलायन वेग और कक्षा वेग में क्या संबंध होता है। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि जो आपका पलायन वेग है वी ई, वो कक्षा वेग का कितना गुणा, रूट दो गुणा होता है। यानी कि पलायन वेग, पलायन वेग कक्षा वेग, कौन से वेग का, कक्षा वेग का रूट दो गुना होता है। तो ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है कि बताइए पलायन वेग और कक्षा वेग में क्या संबंध है। तो पलायन वेग कक्षा वेग का कितना गुणा होता है, रूट दो गुणा होता है। तो ये था हमारा आज का लेक्चर। हम नेक्स्ट वीडियो में हम और कुछ प्रॉब्लम्स इनके बारे में करेंगे। न्यूमेरिकल, सॉरी न्यूमेरिकल का नाम आ गया आपका, कि जो आपके कंपटीशन एग्जाम में पूछे जाते हैं, जो आपकी क्यूज है उसके बारे में हम यहाँ पर थोड़ी सी चर्चा करेंगे। तब तक आप पढ़ते रहिए। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.